ध्यान रखने योग्य कुछ ज़रूरी बातें। अगर आपकी भी हड्डियों से कट कट की आवाज़ आती है तो समझ जाना चाहिए कि शरीर में कैल्शियम की कमी हो रही है। कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए पर्याप्त मात्रा में दूध, दही, पनीर आदि का सेवन करना चाहिए। अगर आपके हाथ पैर में कंपन होने की समस्या रहती है तो आप रात के खाने में, खाने के बाद दो लौंग चबाकर गर्म पानी पी लें, जल्दी आपको फ़ायदा मिलेगा। आलू का उबला हुआ पानी बालों में लगाने से बाल सफ़ेद नहीं होते, तो आज से आप उबले हुए आलू का पानी फेंकेंगे नहीं, बल्कि इसका इस्तेमाल करेंगे। यदि आप मोटापे से परेशान हैं और आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो इसके लिए अदरक और नींबू का रस बराबर मात्रा में मिलाकर पीने से मोटापा जल्दी कम होता है। यदि गले की खराश से परेशान हैं तो उसके लिए चॉकलेट खाएं। यदि आप बार-बार किडनी स्टोन और मूत्र जलन से परेशान हैं तो उसके लिए नारियल पानी का सेवन करें। खाने के बाद गुड़ का सेवन करना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। प्रतिदिन गुड़ का किसी ना किसी रूप में प्रयोग करने से एनीमिया का खतरा नहीं रहता है। खाना खाने के बाद भारीपन महसूस होता है तो आप गर्म पानी में काला नमक और नींबू मिलाकर पी लें, आपको आराम मिलेगा। ज़्यादा गर्म चाय पीने से दांत खराब होते हैं, इसलिए हमेशा चाय थोड़ी ठंडी पीनी चाहिए। ज़्यादा नमक का इस्तेमाल करने से हाई ब्लड प्रेशर की समस्या बढ़ सकती है। शरीर के किसी भी हिस्से पर मोच आ जाए तो बर्फ़ के टुकड़े से मालिश करनी चाहिए, इससे आराम मिलता है। यदि आप खांसी से परेशान हैं तो उसके लिए भुने हुए चने का सेवन करें। गुलाब का फूल सूंघने से डिप्रेशन कम हो जाता है। खीरे का सेवन करने से दिल की धड़कन नॉर्मल रहती है। खाना खाने के बाद बदहजमी या खट्टी डकार आने की समस्या है तो खाने के साथ प्याज पर नींबू निचोड़कर खाना चाहिए, इससे बदहजमी नहीं होती है। आम का ज़्यादा जूस पीने से यूरिक एसिड की बीमारी हो सकती है। रात को सोने से पहले मुंह में इलायची रख लिया करो, मुंह से कभी भी बदबू नहीं आएगी। खाना खाने के बाद तुरंत सोने वाले व्यक्ति जल्दी बूढ़े होते हैं।
गर्म दूध पीने के बाद तुरंत पानी पीने से व्यक्ति को खांसी की समस्या हो सकती है। हिचकी लगातार आ रही हो तो एक लौंग पानी के साथ खाली पेट ऐसा करने से हिचकी रुक जाती है। नाखून हाथों से नहीं काटने चाहिए, ऐसा करने से दिमाग कमज़ोर होता है। बकरी का दूध पीने से थकान नहीं होती है। खाना खाने के तुरंत बाद पानी ना पिएं, ऐसा करने से व्यक्ति को मोटापा की समस्या हो सकती है। काजू का सेवन करने से नज़र और दिमाग तेज होता है। अंगूर नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता है। गले में मछली का कांटा फंस गया हो तो गुड़ का सेवन करना चाहिए। यदि आपको पेट में गैस बनती है तो आधा चम्मच दालचीनी का चूर्ण गुनगुने पानी के साथ खा लें, गैस बनना बंद हो जाएगी। बासी रोटी खाने से दांतों में ठंडा गर्म लगने की बीमारी दूर हो जाती है और दांत मजबूत रहते हैं। अगर आपके लीवर में कमजोरी है तो साबूदाने का सुबह शाम सेवन करें। नींबू की पत्तियों को कुचलकर सूंघने से सिर का दर्द ठीक हो जाता है। सुबह उठकर आंखों पर ठंडे पानी के छींटे मारने से दिमाग को ठंडक मिलती है और आंखें तेज होती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका चेहरा 18 साल जैसा नज़र आए तो गोभी और दही की मलाई मिक्स करके खाया करें। अगर आपको कमजोरी महसूस होती है तो काजू का सेवन करें। काजू शरीर की कमजोरी को दूर कर शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। खाना बनाते समय यदि हाथ जल जाए तो एक चम्मच एलोवेरा जेल में एक चम्मच शहद मिलाकर लगाने से जलन और घाव जल्दी ठीक हो जाते हैं और धीरे-धीरे निशान भी मिट जाते हैं। बंद जूते गर्मी में पहनने से नज़र कमज़ोर होती है। यदि आप डिप्रेशन में हैं तो हाथों से कपड़े धोने हाथों से कपड़े धोने से डिप्रेशन कम होता है। पेशाब में ज़्यादा पीलापन आने लगे तो नींबू वाला पानी पीना शुरू कर दें। यदि दुबले पतले लोग बासी मुंह अनार का सेवन करेंगे तो वह जल्दी मोटे ताजे हो जाएंगे। रोज़ाना पानी पीकर पेशाब कर लिया करें, गुर्दे खराब नहीं होंगे। सफ़ेद जीरे का सेवन करने से आँखों की रोशनी बढ़ती है।
प्याज का रस चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं। जो बच्चे जल्दी बोलना शुरू कर देते हैं, उनका दिमाग तेज होता है। गीले बालों में कंघी करने से बाल कमज़ोर होते हैं। दूध में इलायची डालकर पीने से शरीर की थकावट दूर होती है। सुबह उठते ही सबसे पहले एक गिलास गर्म पानी पिएं। गर्म पानी से चर्बी कम होती है और शरीर को टॉक्स करने में भी गर्म पानी मदद करता है। बाल गिरना शुरू हो जाए तो कच्चे अंडे की जर्दी बालों में लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। रोटी खाने के बाद सेब का एक टुकड़ा खा लेने से रोटी जल्दी हजम हो जाती है। अगर कमर दर्द की समस्या है तो रोज़ाना दोपहर को थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर पानी से लेने से दर्द में आराम मिल जाएगा। शहद और नींबू का जूस गर्म पानी में मिलाकर पीने से गले की खराश में आराम मिलता है। सौंफ के बीज खाने से डाइजेस्टिव सिस्टम मजबूत होता है। दूध में हल्दी मिलाकर पीने से नींद आती है और शरीर के इन्फेक्शन का सामना करने में मदद मिलती है। तुलसी की पत्तियों का काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी और कफ से आराम मिलता है। नारियल तेल में बने बाम लगाने से बालों की मजबूती बढ़ती है। खाना खाने के बाद थोड़ी जीरा पीसकर खाने से पाचन तंत्र मजबूत होता है। यह वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया के लिए है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर डॉक्टर से सलाह लेकर या नियम अपनाएं। उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दें और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में।